सातवां match Indian Premier League IPL 2024 का एक बार फिर से शाम साढ़े सात बजे दर्शकों के धोनी धोनी के बीच में चेपॉक स्टेडियम में मैच शुरू होता है जीटी वर्सेस csk के बीच, जहां पर चेन्नई सुपर किंग्स पहले बैटिंग करते हुए 206 रनों का टारगेट जो है वो जीटी के सामने रखती है। वैसे अगर बात करें टॉस की तो टॉस जो है वो जीटी ही जीतती है और पहले बॉलिंग चुनती है, लेकिन उसका ये दाव फीका पड़ जाता है। चेपॉक पर धोनी का जो किला है वहां पर एक बार फिर से चेन्नई सुपर किंग्स ने जीटी को तिरसठ रनों से हरा दिया है। दूसरी पारी में जब लक्ष्य का पीछा करने जीटी उतरती है तो हमेशा से उसकी हालत खस्ता नजर आती है। शुभमन गिल और रिद्धिमान साहा जो है दो ओवर तक अच्छी बैटिंग करते हैं, उसके बाद में शुभमन गिल को एलबीडब्ल्यू दीपक चहर करते हैं, उसके बाद में रिद्धिमान साहा कैच आउट हो जाते हैं। उसके बाद में सारी जिम्मेदारी जो होती है वो साई सुदर्शन के कंधों पर होती है, लेकिन साई सुदर्शन भी उस तरीके से अपने आप को इम्प्रूव नहीं कर पाए और काफी गेंदें खेलने के बाद में भी वो अपना विकेट गंवा बैठे। जहां पर साई सुदर्शन ने 31 गेंदों में 37 रनों की पारी खेली। हाँ, इस तरीके की पारी हमें वनडे में नजर आए तो ठीक है, टेस्ट में नजर आए तो ठीक है, लेकिन टी ट्वेंटी में इस तरीके की पारी कोई भी इस तरीके की पारी नहीं देखना चाहता है और कहीं ना कहीं जीटी वहां पर और वीक पड़ गई। इसी के साथ में अगर बात करें हिटर तेवतिया की बात करें या फिर अजमतुल्लाह उमरजई की बात करें या फिर अगर बात कह लो राशिद खान की, तो कोई भी नहीं चल सका, सब फ्लॉप नजर आए। एक के बाद एक विकेट गंवाती जीटी चली गई और टोटल एक सौ तिरालीस रन पर ऑल आउट हो गई, जिसके बाद में तिरसठ रनों से इस मैच को जीटी जो है वो हार गई। अब बात करते हैं समीर रिजवी के बारे में। समीर रिजवी को पिछले मैच में खेलने का मौका नहीं मिला। इस मैच में जब शिवम दुबे 50 लगाने के बाद में आउट होते हैं, आना होता है जडेजा को, धोनी भेजते हैं समीर रिजवी को। ओवर था उन्नीसवां, गेंद थी तीसरी, बॉल थी हाथ में राशिद खान के और बैट था समीर रिजवी के हाथ में, जो अपने आईपीएल इतिहास की पहली गेंद खेलने जा रहे हैं। और समीर रिजवी की बैटिंग को देखने के लिए दर्शक के साथ साथ महेंद्र सिंह धोनी भी एक्साइटेड थे, क्योंकि धोनी ने समीर रिजवी को 8.5 करोड़ रुपए में अपनी टीम में शामिल किया था और उनके इस पैसे को किस तरीके से भुनाएंगे समीर रिजवी, ये देखने के लिए धोनी भी काफी एक्साइटेड नजर आ रहे थे और समीर रिजवी के ऊपर अपनी निगाहें जमाए हुए थे। उन्नीसवें ओवर की तीसरी गेंद जैसे ही राशिद खान फेंकते हैं, over deep backward square leg पर वो गेंद होती है, पैड पर वो गेंद होती है और वो स्क्वायर लेग पर स्लॉग स्वीप काफी जबरदस्त था। फैंस समीर के नाम की हुड़दंगी करने लगे और महेंद्र सिंह धोनी के खुशी का ठिकाना नहीं रहा। समीर रिजवी ने राशिद खान को पहली ही गेंद पर और अपनी लाइफ की इतिहास की, आईपीएल के इतिहास की पहली गेंद पर छक्का लगा दिया। दूसरी गेंद पर दो रन समीर रिजवी लेते हैं और तीसरी गेंद बीट होती है। चौथी गेंद पर फिर आगे बढ़कर समीर रिजवी फ्रंट फुट पर एक लॉफ्टेड शॉट यानी छक्का लगाते हैं, जिसके बाद में धोनी की स्माइल देखने लायक थी। समीर रिजवी की सिर्फ चार गेंदों पर चौदह रन पर खेल रहे थे, लेकिन मोहित शर्मा लास्ट ओवर लेकर आते हैं और समीर रिजवी को पहली गेंद बीट कराते हैं और दूसरी गेंद पर वो स्लोअर डिलीवरी होती है जिसपे समीर रिजवी को कैच करा देते हैं डेविड मिलर के हाथों। लेकिन समीर रिजवी की एक छोटी सी पारी, एक छोटी सी नॉक जिसने बता दिया कि भाई सब बंदे में दम है और आने वाले मैचेस में sameer rizvi का जलवा हमें देखने को मिलेगा। आपको sameer rizvi की ये बैटिंग कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना। अगर आपको भी पसंद आई तो जरूर से इस वीडियो को लाइक कर देना। धोनी की तो धोनी का ये दूसरा लगातार मैच था जिसमें उन्होंने बैट नहीं उठाया और दोनों मैच जो है वो चेन्नई जीती है। लेकिन कह रहे हैं ना कि चेपॉक में दोनों मैचेस थे और घर में खेलने वाली हर टीम इस बार के आईपीएल का सातवां मैच था और जो भी टीम अपने घर में खेली है वो जीती है। और धोनी की ये टीम चेन्नई सुपर किंग्स जो दूसरा मैच चेपॉक में खेल रही थी वो एक बार फिर से विजेता हुई और तिरसठ रनों से इस मैच में जीटी को हराया। लेकिन अगला मैच जब डीसी के सामने होगा जो वाइजैक में खेला जाएगा, तो फिर क्या वहां पर चेन्नई का यह जलवा कायम रहेगा, ये देखने वाली बात होगी। साथ ही इस मैच के दूसरे हाईलाइट रहे शिवम दुबे, जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ तेईस गेंदों में इक्यावन रनों की पारी खेली और ताबड़तोड़ फिफ्टी लगाई। पांच छक्के तो सिर्फ शिवम दुबे ने जड़ दिए, जो चेन्नई की तरफ से ग्यारह छक्के लगे थे, पांच छक्के शिवम दुबे ने लगाए, तीन छक्के रचिन रविंद्र ने लगाए और काफी जबरदस्त बैटिंग यहाँ पर शिवम दुबे और रचिन रविंद्र ने की, जिसके बाद में चेन्नई दो सौ छह रनों तक पहुंची। फिलहाल चेन्नई ने ऋतुराज गायकवाड़ की कप्तानी में दूसरा मैच जो है वो जीत लिया है। लेकिन इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें एंड इसी तरीके से रिव्यू वीडियोस एंड तमाम सारी क्रिकेट से जुड़ी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर दें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।